DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सैयद सलमान और हम बात करेंगे महाराष्ट्र की राजनीति की, बात करेंगे राज ठाकरे की, बात करेंगे हम भारतीय जनता पार्टी की और बात करेंगे शिवसेना की। इन दिनों लाउडस्पीकर का मुद्दा गरमाया हुआ है, ईद का त्यौहार है, महाराष्ट्र दिवस है और इस बीच राज ठाकरे का वो बयान काफ़ी चर्चा में है कि तीन तारीख तक का अल्टीमेटम है और उसके बाद फिर जो कुछ भी होगा उसके जिम्मेदार महाराष्ट्र विकास आघाड़ी की सरकार होगी, खासकर उनके निशाने पर उद्धव ठाकरे हैं। अब राज ठाकरे ने अपने झंडे का न सिर्फ रंग बदला है बल्कि अपने तेवर भी बदले हैं। मराठी मुद्दों पर आक्रामक रहने वाले राज ठाकरे ने यह तय किया है कि अब वो हिंदुत्व की लाइन लेंगे। हिंदुत्व की लाइन बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह उनके चचा बाला साहेब ठाकरे साहब लिया करते थे। अब लोग कितना पसंद करेंगे ये बात का वक्त में आ, साबित होगा, लेकिन राज ठाकरे ने जिस मुद्दे को उठाया, लाउडस्पीकर का मुद्दा, ये मुद्दा इतना हिट हुआ कि उत्तर प्रदेश तक इसकी गूंज सुनाई पड़ी और उत्तर प्रदेश में न सिर्फ मस्जिदों से बल्कि मंदिरों से भी लाउडस्पीकर उतार दिए गए। इसके जो परिणाम आएंगे, क्या आएंगे, कैसे आएंगे, ये भी बाद में पता चलेगा, क्योंकि मस्जिदों और मंदिरों तक के जब उतरने लगे तो हिंदुत्व में थोड़ी सी बेचैनी आई। कहाँ तो तय था कि केवल लाउडस्पीकर मस्जिदों से उतरेंगे, अजान से प्रॉब्लम थी, और कहाँ मंदिरों से भी उतरने लगे हैं। लेकिन एक बेहतरीन काम शुरू हो गया कि चलिए शोर शराबे से और प्रदूषण से मुक्ति मिलेगी। राज ठाकरे इस मामले को लेकर अगुवाई उन्होंने की और उसमें वो सफल होते दिख रहे हैं, क्योंकि उनके मुद्दों को गुजरात, मध्य प्रदेश और अन्य प्रदेशों में भी हाथों हाथ लिया गया। अब चर्चा ये चल गई है कि राज ठाकरे को कहीं न कहीं परोक्ष अपरोक्ष समर्थन मिल रहा है भारतीय जनता पार्टी से। भारतीय जनता पार्टी उनके माध्यम से बहुत जल्द इसी वर्ष के अंत तक या फिर जब भी हो, जो मुंबई महानगर पालिका के चुनाव हैं उसमें समझौता कर सकती है भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी के समझौते में एक अड़चन आ रही थी कि उनका राज ठाकरे का जो पिछला उनका ट्रैक रिकॉर्ड रहा है वो प्योर मराठी कार्ड रहा है। कांग्रेस में रहते हुए, शिवसेना में रहते हुए संजय निरुपम के खिलाफ तक वो हो गए थे उत्तर भारतीय के मुद्दों पर, और जब वो खुले मैदान में आए महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के रूप में, तो उन्होंने उसे और भी आक्रामक रूप से उठाया उस मुद्दे को, और उत्तर भारतीयों के ऊपर मनसे के लोगों ने लगातार एक तरह से हमले तक किए।
वो कानूनी प्रक्रिया है, चल रही है। लेकिन उत्तर भारतीयों के लिए राज ठाकरे एकदम से दुश्मन हो गए थे। उत्तर भारतीय राज ठाकरे को नापसंद कर रहे थे, लेकिन बीच की आ, कालचक्र कुछ ऐसा घुमा कि राज ठाकरे ने जब हिंदुत्व का जामा पहना तो उत्तर भारतीय नेताओं की उनके यहाँ कतार लगने लगी। उत्तर भारतीय पत्रकार तक उनके साथ जाकर तस्वीरें खिंचवाने में गर्व महसूस करने लगे। वही राज ठाकरे एक तारीख को सभा ले रहे हैं और तीन तारीख का अल्टीमेटम दे चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी के लिए अब इससे ज़्यादा आसान क्या होगा कि शिवसेना जो उनके ही जैसी हिंदुत्व के मुद्दे पर चलती थी, उनकी सहयोगी थी, वो साथ छोड़ चुकी है, तो उन्हें एक ऐसे चेहरे की तलाश थी जो उस खाना उसकी खानापूर्ति कर सके शिवसेना की, और मनसे के रूप में उन्हें वो राज ठाकरे के रूप में उन्हें मिल गया है। अब इस मुद्दे पर कई बातें हो रही हैं। बात यह भी हो रही है कि आगामी मनपा चुनाव सहित कई चुनाव में महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना और भारतीय जनता पार्टी की गठबंधन की चर्चा भी होने लगी। पूर्व मुख्यमंत्री और विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने इस पर जवाब दिया है। उन्होंने मनसे के साथ गठबंधन करने से साफ इनकार किया है। उन्होंने अभी तक इस पर कोई स्पष्ट टिप्पणी नहीं दी है। उन्होंने कहा है कि मनसे के साथ गठबंधन को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई, ये चर्चा महज अफवाह है। मनसे के साथ भाजपा गठबंधन नहीं करेगी। वहीं दूसरी तरफ ये माना जा रहा है कि इस गठबंधन को कहीं ना कहीं केंद्रीय नेतृत्व खुद हरी झंडी दे देगा। दूसरी तरफ यह भी कहा जा रहा है, चंद्रकांत दादा पाटिल का भी इस विषय पर बयान आया है। चंद्रकांत पाटिल राज ठाकरे से गठबंधन को विपक्ष की अफवाह बताते हुए महाराष्ट्र भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा है कि कर्फ्यू के बावजूद ये सरकार राज ठाकरे को रैली की अनुमति दे रही है। पाटिल ने यह भी कहा है कि मनसे के साथ गठबंधन करने का कोई प्रस्ताव नहीं है। यानी गठबंधन वो वो ये जताना चाह रहे हैं कि कहीं ना कहीं अपरोक्ष उद्धव ठाकरे मनसे को बढ़ावा दे रही है। सबकी अपनी अपनी डफली है, अपना अपना राग है। बात करते हैं शिवसेना की। शिवसेना के उद्धव ठाकरे को ये अब लगा कि उनका जो प्रमुख मुद्दा है हिंदुत्व का, वो कहीं छूट न जाए। और एक बात तो माननी पड़ेगी कि स्पष्ट तौर पर अगर वो विधान भवन में बैठकर भी इस मुद्दे पर है, कायम है कि हिंदुत्व, शिवसेना ने हिंदुत्व को नहीं छोड़ा है, ये बड़ी बात है। तो वो उनकी जो बात है अब वो किस तरह से उसे स्पष्ट करेंगे ये आने वाले दिन में ये भी पता चलेगा।
उन्होंने हालांकि अपने एक पिछले दिनों बैठक ली थी। राज्य में हिंदुत्व सहित कई मुद्दों को लेकर विपक्षी दलों द्वारा शिवसेना पर बार-बार किए जा रहे हमले का जवाब देने का निर्णय शिवसेना प्रमुख ने लिया है। माफ कीजिएगा, शिवसेना पक्ष प्रमुख ने लिया है, उद्धव ठाकरे ने, क्योंकि बाला साहेब ठाकरे को ही शिवसेना प्रमुख मानकर उद्धव ठाकरे साहब ने यह ऐलान किया कि शिवसेना प्रमुख केवल एक हो सकते हैं, वो बाला साहेब ठाकरे हैं और उद्धव ठाकरे केवल पक्ष प्रमुख के रूप में ही मान, माने जाएंगे और उन्हें उसी नाम से संबोधित किया जाए। और उद्धव ठाकरे ने विपक्ष के हर सवाल का डटकर जवाब देने का अपने सभी प्रवक्ताओं और नेताओं को आदेश दिया है। उन्होंने कहा कि जिस प्रकार विपक्ष हिंदुत्व सहित अन्य मुद्दों पर शिवसेना को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है, उसका जवाब देने के लिए उन पर टूट पड़ो। और उद्धव ठाकरे की ये लाइन ये बताती है कि वो भी अपने हिंदुत्व से पीछे हटने को तैयार नहीं है। कांग्रेस और एनसीपी के साथ भले ही वो गठबंधन के सरकार चला रहे हों, लेकिन उन्होंने अपने मुद्दे को छोड़ा नहीं है। उद्धव ठाकरे को ये उनकी ये लाइन कई नेताओं से अलग रखती है। वो अपनी लाइन नहीं छोड़ रहे हैं। कांग्रेस और एनसीपी की मजबूरी है उनके साथ रहने की। उन्होंने इस तरह का माहौल बना दिया है कि अगर जिसको जाना है जा सकता है, सरकार इसी तरह से चलेगी। और मजे की बात यह है कि वो भारतीय जनता पार्टी और राज ठाकरे के हिंदुत्व पर हमलावर हैं। जो मंदिरों के वहां से लाउडस्पीकर वगैरह उतर रहे हैं, हनुमान चालीसा को लेकर एक तरफ समर्थन दे रही है भारतीय जनता पार्टी और खुद हनुमान चालीसा पढ़ने वालों पर वहां पर कार्रवाइयां हो रही है, उसे लेकर वो दोहरे मापदंड जो अपनाए जा रहे हैं उस पर सवाल भी उठा रही है। राज ठाकरे के हिंदुत्व पर भी शिवसेना ने सवाल उठाया है। तो ये एक अजीब सा गड्ढमड्ड मामला है हिंदुत्व के मुद्दे को लेकर। और इस बीच देखते हैं शिवसेना की क्या भूमिका आने वाले दिनों में होती है, राज ठाकरे की क्या भूमिका होती है, भारतीय जनता पार्टी कैसे राज के राज ठाकरे के मुद्दे को कैसे हैंडल करती है, क्या वो उसके साथ जाती है या उससे दूरी बनाकर रखती है या उन्हें इस्तेमाल करती है केवल हिंदुत्व के मुद्दे पर और फिर ऊपर से आकर गालिब हो जाएगी और अपनी बात को मनवाने के लिए जनता में अपने आप को पेश कर देगी। राज ठाकरे कहीं इस्तेमाल होकर तो न रह जाएंगे या फिर वो हिंदुत्व का बहुत बड़ा चेहरा बनकर उभर सकते हैं। और अपने हिंदुत्व का न छेड़ने वाली शिवसेना किस तरह से इन पूरे घटनाक्रम में अपने आप को साबित करती है, इस पर भी प्रश्न चिन्ह लगा रहेगा।
कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की अभी फ़िलहाल बात नहीं करते हैं। ये दोनों आ, के लिए महाराष्ट्र विकास आघाड़ी में बने रहना इस वक्त सबसे बड़ी मजबूरी है। उन्हें भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से दूर रखना है, इसलिए उनके लिए शिवसेना के सिवाय कोई पर्याय नहीं है। उन दोनों की रणनीति पर फिर कभी चर्चा करेंगे। आपको इस बातचीत में क्या लगा, कैसा लगा, आपको इससे जुड़ा हुआ कोई सुझाव हो, कोई बात हो, कुछ इस पर टिप्पणी करना चाहें तो ज़रूर करें। इसके लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी बात रखते हैं। फिलहाल वक्त हो चला आप सभी से विदा लेने का। सलमान को, DRV NEWS की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, लेकिन देखते रहिए DRV NEWS. जय हिंद।